नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है आज की फ्रेश वीडियो में अगर आप एक ब्लोगर है तो आपके पांस एक स्ट्रोंग इमेल लिस्ट होना बहुत ही जरूरी है अगर आपके पांस एक स्ट्रोंग इमेल लिस्ट होगा तो आप इस इमेल लिस्ट का बहुत ही सारे तर कर सकते हो तो अगर आप एक beginner blogger हो तो आजमा आपको सिखाऊंगा किस तरह से आप बिल्कुल फ्री में convert kit का यूज़ करके एक strong email list build कर सकते हो तो यह सब के बारे में जानने के लिए वीडियो देखते रहे हैं तो सबसे बेले दोस्तों मैंने आपको बताए इस तरह से अगर आप एक blogger हो काफे टाम से blogging करते हो और आपके पास एक strong email list नहीं है तो मेरे ख्याल से आपकी सबसे बड़ी गलती होगे आपको जैसे आप अपना blog setup करते हो और आपको लगता है कि मेरे blog के अंदर जो कुछ traffic आने लगा है तभी आपकी blog के अंदर आपको ऐसा setting कर देना है कि आप एक strong email list build करना start कर देंगे अगर आप एक beginner blogger हो तो ऐसे बहुत सारे रास्ते available है market के अंदर की बिलकुल फ्रीम में आप एक strong email list build कर सकते हो तो सबसे पहले तो दोस्तो मैं मेरा live example देखा देता हूँ कि मैं कौन सा method यूज़ करता हूँ email list build करने में वैसे तो आप अपने blog के अंदर कापी सारे रास्ते हैं इसके मदर से email list build कर सकते हो लेकिन सबसे जो effective यह है वो है आपकी site के अंदर आपको convert kit की मदर से pop-up add करना है यह सबसे effective इसलिए है कोई भी blogger आपका blog visit करेगा आपका blog post visit करेगा तो automatically इसको एक pop-up show होगा और इसके अंदर जो पूंचा जाएगा कि क्या आपको हमारे newsletter को subscribe करना है वगेरे तो यहाँ पर आपके सामने blog open है इसमें से कोई भी visitor आकर किसी भी परकार की जो post open करता है post open करने के बाद इसको एक pop-up show होगा और इसके अंदर वो अपना email और name एड़ करेगा तो आसानी से आपके blog को subscribe कर पाएगा तो देखी यहाँ पर आपको देखे देगा जैसे मैंने single post को open किया तो आपको यहाँ पर देखे देगा कि join the newsletter और आपको आपका नाम और email एड़ करना है तो जो कोई भी visitor यहाँ पर आ आते जाएंगे इस तरह से यहाँ पर subscribe करते जाएंगे तो इस तरह से आप एक strong email list build कर सकतो हो तो इसको यहाँ पर हम close कर लेते हैं आपके सामने दो website open है infinite ज्यान के अंदर में आपको सिखाऊंगा कि कि किस तरह से इस परकर का pop-up आप एड़ कर सकतो हो तो आपको simple convertate.com website visit कर सारे premium template सब कुछ मिलता है तो इसका आपको use करना चाहें तो simple आपको website visit करने के बाद यहाँ पर आपका जो बिल्कुल free वाला account बनना है तो यहाँ पर हम click करते है create a free account के ओपर इसके बाद यहाँ पर no I am just starting email list इसके ओपर click करना है इसके बाद यहाँ पर एक आपके पांस website है तो आपको यहाँ पर yes पर click करना है इसके बाद आपका platform आपको search करना है तो हमारा website wordpress के अंदर है इसके बाद यहाँ पर आपको email add करना है और password इसके बाद आपको determine condition को accept करके get started के ओपर click करना है तो आपका account successfully open हो चुका है इसके बाद simple आपको आपके Gmail के अंदर जाके जो convert kit का account है इसको सबसे पहले आपको verify करना है तो यहाँ पर आपको देखे देखा confirm your convert kit account verify apply email के उपर आपको click करना है तो अब आपका जो account है उसके आपका आपका ConvertKit का account है इसको आपके WordPress website के साथ आपको connect करना है तो simple आपको account setting के ऊपर click करना है यहां से आपको API key और API secret मिलाईगा इसका आपको use करना है इसके बाद आपको simple जाना है WordPress के dashboard में इसके बाद plugin में add new plugin में यहां से आपको plugin add करना है तो यहां पर आपको लिखना है convert kit यह सबसे पहला जो plugin है इसको आपको install करके active करना है plugin successfully active हो चुका है इसके बाद आपको जाना है setting में setting में जाने के बाद convert kit के ओपर click करना है यहां पर आपको आपका API की paste करना है यहां से आपको आपकी account में सबको मिलेगा तो यहां पर हम paste कर देते हैं इसके बाद आपका API secret है वो यहां पर show होगा इसको आपको यहां पर paste करना है इसके बाद simple आपको save changes के ओपर click करना है तो जो आपका convert kit का account है वो आपकी wordpress website के साथ successfully connect हो चुका है इसके बाद के step के अंदर आपको आपके account में से एक pop-up बनाना है यानि कि आपका एक जो email का template बनाना है तो इसके लिए simple आपको जो आपके account के अंदर landing pages and form के ओपर आपको click करना है इसके बाद आपको यहां पर देखे देगा red side में create new का button इसके ओपर आपको click करना है इसके इसके बाट इसमें से आपको तो करना है डोर तो आपकी पोस्ट के अदर अब ये आ पके ऊपर ड后 टैम्म्लेट आ आपकोट करना अको सूज बटन के उपर क्लिक करूँगा तो आपके सामने यह complete template ओपन हो जाएगा इसके बाद जल्दी से हम इसको modify कर लेते हैं इसके बाद मैं आपको बदाऊगा किस तरह से आप अपने post के अंदर इसको add कर सकते हैं तो सबसे पहले तो यहाँ पर आपको देखे देगा कि आप आपकी website का logo है वहीं तो यहाँ पर में logo add कर देता हो तो देखिए यहाँ पर logo आ चुका है इसके बाद यहाँ पर यह जो आपका by default template है इसके अंदर आप किसी भी पर कर किस्टमाजेशन करना चाहते हो तो कर सकते हो बटन का color वगिरें लेकिन हम इसको by default रहने देंगे इसक पर आपको code shortcode मिलेगा लेकिन आपको इसका user नहीं करना है अगर आप wordpress user हो और आपने plugin को connect करके रख आपके जो convert kit अगाउन के साथ तो यह बहुत ही आसान इस form को connect करने के लिए simple इसके लिए आपको जाना पड़े का आपके dashboard में इसके बाद आपको जाना है setting में और convert kit के आपको click करना है इसके बाद यहां पर आपको क्या करना है एक बार refresh forms के ओपर आपको एक बार click करना है इसके बाद complete dashboard को एक बार refresh कर लिजे तो अब जो यहां पर default form है वहां पर जो आपने recent form बना जाए है वो आ जाएगा देखिए आपको यहां पर देखा देगा इसको select कर लिजे और Save Changes के उपर क्लिक कीजे अब यह तो आपका फॉर्म है वो आपके सिंगल पोस्ट और पेजिस के अंदर शो होगा सिंपल यहाँ पर हम क्या करते हैं इसको टेस्ट कर लेते हैं टेस्ट करने के लिए आपको दूसरे ब्रावजर का उच्श करना पड़ेगा यहाँ पर हम simple website open करते हैं infinite again यहाँ पर home page के अंदर आपको यह pop-up शोर नहीं होगा simple इसके लिए आपको किसी भी एक post को open करना पड़ेगा तो देखी यहाँ पर आपको देखे देगा कि pop-up सामने आचो का है successfully अब यहाँ पर कोई भी visitor आएगा वो क्या करेंगा simple अपना नाम लिखेंगा और यहाँ पर इसका जो email है वो लिखेगा ऐसे की यहाँ पर हम लिख देते हैं इसके बाद subscribe बटन के ओपर हम क्लिक करेंगे इसके बाद यहाँ पर escape साब को सोल करना पूड़े तो देखी आपको देखे देखा कि successfully हम subscribe हो चुके है इसके बाद simple जो user है इसको इसका email एक बार जो verify करना होगा तो ही यह subscriber है वो आपकी email list के अंदर add होगा ऐसा आपको enable करके रखना था कि आपकी website के अं confirm your subscription के उपर आपको क्लिक करना है तो जो आपका email है वो successfully confirm हो चुका है अब यहाँ पर हम क्या करेंगे कि simple dashboard में जाके चेक करेंगे कि कि recently subscriber confirm हुआ है वो आया ही या नही हमारी list के अंदर तो यहाँ पर आपको देखे देगा कि एक subscriber आ चुका है इस तरह से जैसे जैसे आपके blog के अंदर traffic आता जाएगा आपके जो email list है वो grow होती रहेगी इसके बाद आपके पांस एक strong email list बिल हो जाती है इसके बाद आपके account के अंदर आपको broadcast का option मिलता है यहाँ से एक ही साथ आप अपने जितने भी जो subscriber है इसको आप custom email send कर सकतो हो जैसे कि यहाँ पर मैं जैसे आपकर का ebook का notification send करना है तो यू broadcast के उपर आपको किलिक करना है इसके बाद यहाँ पर आपको जो subscriber select करना है आपको particular subscriber को send करना है यह तो सभी को यहाँ पर हम all select करेंगे इसके बाद आपको next step के उपर किलिक करना है यहाँ पर आपको आपका email जो लिखना है यान कि आपको template आपको सूस करना कि किस्त प्रकर का टेंप्लेट यहां से सेंड करना चाहतों जिसके यंदर यहां से डारिक्ली आपको आपके पोस्ट के बारे में लिखना है या तो आपके कांटेन के बारे में लिखना है सभी के बारे में आप यहां से लिख सकतों इसके बाद सिंपल आपक यहां पर आपको देखे देगा कि सेंड ब्रोटकास्ट तो यह इमिडिेटली आपके जितनी बिड़ो सब्क्राइबर हैं तो जो रिसेंटली हमने एक सब्सक्राइब की इमेल एड़ किया था तो आप अपनी जो फॉर्म की स्टाइल है वो चैन्ज कर सकतो हो यहां पर आपको देखे देगा यह सबसे पहला फॉर्म है इसको यहां पर हम एडिट करेंगे तो जैसे कोई सब्सक्राइबर आपके काइट क अंदर आता है और यहां पर जो इसका पर इसको रिडर करना है इसका option यह आपको г on work setting के आसानी से आप अपने 500 तक इमेल की लिस्ट बिल्ड कर सकते हो इसके बाद जैसे आपका ब्लोग पोपिलर होता है तो आसानी से आप अपने दो लिस्ट को यहाँ पर बढ़ा सकते हो तो आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आये तो वीडियो को लाइक और शेयर कर साथ तो साथ हमाराशने को सब्क्राब कर लेजे ताकि आपको ऐसे हेलपल वीडियो मिलते रहें थाइंक्यू पर शेंद इस वीडियो